हे गाईज आज हम बात करने वाले शाओमी के स्मार्ट ग्लासेस के बारे में जो उन्होंने आज इंट्रोड्यूस किये है तो पूरी जानकरी के लिए वीडियो में बने रही है तो दोस्तों बात करे smart glasses के brief history की तो ये glasses innovation पहले blind logo के लिए start किया था जिसमें उन्होंने navigation की मदद से कही जाने में मदद हो बाद में Google ने इसे innovative करते हुए और भी features लाने के बारे में सोचा जैसे कि आपने Iron Man movie में देखा होगा call feature, real time navigation, camera और बाकि सारे features जो हाला कि ये सबी चीज़े sci-fi movies में है लेकिन 2023 में Apple की तरफ से smart glasses आ सकते जो उन्होंने बहुत पहले से introduce किये है बाकि सारे companies की तरफ से भी आ सकते जिन्होंने introduce किये तो इन सबी companies को काटे की टकर देने के लिए Xiaomi ने अभी आप smart glasses introduce किये है जो की काफी अच्छी बात है तो दोस्तों आप जानते हैं उन features को जो Xiaomi कहता है उनके smart glasses में होगे जैसे कि आपने देखा होगा कि जो spy glasses होते है उसकी right arm और left arm काफी मोटी है जो कि उसे थोड़ा weird बना देते हैं लेकिन सोचो आपको Tony Star के पास जो glasses है वैसे cool glasses अगर मिले तो सच में दोस्ता आपने सही सुना है Xiaomi smart glasses के आप बहुत slim होने वाले as compared to spy glasses Xiaomi smart glasses smart wearable device concept पे बनाए जाने वाले जिससे आप अपने day to day life में यूज़ कर सकते हो Xiaomi कहता है कि इन smart glasses सा weight बस 51 gram रहेगा और इसमें आपको notification डिस्पले होगी इससे आप call कर पाऊगे और आपको ये navigation प्रोवाइट करेगा इससे आप photos भी निकाल पाऊगे और इसमें text translation का भी feature रहने वाला है और भी बहुत feature रह सकते है लेकि Xiaomi ने फिलाल इतने ही feature इंट्रोडिस किये है अब बात करते हैं इनमें जो glasses होने वाले उनके बारे में तो display के लिए micro LEDs का use किया जाने वाला है जिसकी size 2.4 x 2 mm रहेगी जो कि चावल के दाने जितना होगा और इसमें individual pixels रहेंगे 4 micrometer के जो display को fit करेंगे glass frame में ये एक ultra efficient monochrome panel रहेगा जो आपको नहीं दीखेगा और अगर आप देखोगे तो ये आपको normal glasses की तरह ही लगेंगे जो micro LED display रहेगा वो optical wave guide technology पे best है जो कि light को 180 degrees में refract करेगा जिससे आपको accurate दीखेगा और ज़्यादा details में नहीं जाते बात करते other features की इसमें आपको सारे के सारे ही notification नहीं दीखेंगे जो बहुत urgent और important है वही दीखेंगे like smartphone, alarm, urgent information from office apps, messages from contacts and other जो आपके लिए important है glasses में हमें built-in mic और speaker देखने को मिलेंगे और उसमें 5 megapixel का front camera रहने वाला है इन सभी features को काम करने के लिए यहाँ पे हमें ARM का quad core processor, battery, right side में touchpad, wifi and bluetooth और यह Android के software पे काम करेगा अभी तो बस इतनी details Xiaomi ने बता ही है और कुछ आती है तो मैं आपको ज़रूर बता दूँगा इसके लिए चैनल को subscribe करना या नहीं करना वो आपका decision है और वीडियो को like तो बनता ही है यह concept device है जो show करता है कि Xiaomi भी आप smart glasses पे काम कर रहा है और वो भी जल्द आ सकते है तो दोस्तों मिलते एक और नए वीडियो में नए टेक info के साथ थैंक्स पॉर वाचिंग, बाबाई